नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में सरकार गिराने और सरकार बचाने की हर कोशिश की जा रही है। सभी दल अपने अपने विधायकों की घेराबंदी कर रहे हैं। कोई नजरबंद किए हुए है अपने विधायकों को, तो कोई दूसरे राज्य में शिफ्ट किए हुए है। भारतीय जनता पार्टी जो ताकतवर पार्टी मानी जाती है, Bihar में अठहत्तर विधायक हैं BJP के पास। भारतीय जनता पार्टी ने अपने तमाम विधायकों को दो दिनों के लिए बोध गया में शिफ्ट कर दिया था और कहा गया था कि इन तमाम विधायकों को प्रशिक्षण देना है, यानी कि प्रशिक्षण के बहाने भारतीय जनता पार्टी अपने विधायकों को बोध गया में रखे हुई थी। हालांकि इस बैठक से यानी कि इस प्रशिक्षण कार्यक्रम से BJP के तीन विधायक गैरहाजिर रहे थे। इसके बाद यह चर्चा चल पड़ी थी कि आखिर ये तीनों विधायक क्या करेंगे, क्या ये पार्टी से नाराज हैं या फिर कोई दूसरा रास्ता अख्तियार करेंगे। BJP नेतृत्व को कहीं ना कहीं इसको लेकर के चिंता होने लगी थी। लेकिन अभी की जो बड़ी खबर है वो यह कि इन विधायकों को पाले में लाने में कहीं ना कहीं BJP नेतृत्व सफल हो गया है। जिन तीन विधायक अनुपस्थित थे शनिवार को, उसमें विनय बिहारी, रश्मि वर्मा और एक सबसे जो महत्वपूर्ण नाम है वो मिश्री लाल यादव। मिश्री लाल यादव पहले वीआईपी से 2020 में चुनाव जीते थे। वीआईपी BJP की सहयोगी पार्टी थी और मिश्री लाल यादव अलीनगर सीट से चुनाव जीते थे। मिश्री लाल यादव के बारे में बता दें कि ये पहले आरजेडी से ताल्लुक रखे हैं, रखे थे, विधान परिषद भी आरजेडी कोटे से गए थे, लिहाजा इनका रिश्ता कहीं ना कहीं आरजेडी नेताओं से है। तो उसी को लेकर के कल जब ये गैरहाजिर रहे तो चर्चा चल पड़ी कि ऐसा लगता है कि मिश्री लाल यादव पाला बदल सकते हैं या भाजपा से अलग रुख अख्तियार कर सकते हैं। तो इसके बाद हमने भी उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि आज कोई व्यस्तता है, इस वजह से हम उस कार्यक्रम में नहीं जा पाए हैं, लेकिन आज के बारे में यानी कि रविवार को वे जरूर रहेंगे, पार्टी नेताओं के साथ बात करेंगे। और अभी की जो खबर है वो यह कि मिश्री लाल यादव ने प्रदेश अध्यक्ष सह डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी से मुलाकात की है, दोनों में बातचीत हुई है। अगर कहीं कुछ गड़बड़ी हुई रही भी होगी, मन में असंतोष हुआ होगा, तो निश्चित तौर पर उस बारे में हमें पता भी चला है कि उसका उसके निराकरण की कोशिश भाजपा नेतृत्व की तरफ से की जा रही है। बाकी के जो दो विधायक हैं विनय बिहारी और रश्मि वर्मा, ये लोग कार्यक्रम में यानी कि पार्टी के कार्यक्रम में, पार्टी की बैठक में ये पहुंच गए थे। तो ये तीनों विधायक कल अनुपस्थित थे, लेकिन आज ये तीनों सशरीर कहीं ना कहीं नेतृत्व के सामने हाजिर हुए हैं। अब देखने वाली बात होगी कि आगे क्या होगा, लेकिन जिस तरह से घेराबंदी की जा रही है, आप देखें आज बैठक वहां पर दो दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम बोधगया में समाप्त हो गया है और वहां भी भारतीय जनता पार्टी अपने विधायकों को अकेले में नहीं छोड़ रही है। यानी कि BJP को लगता है कि अकेले में छोड़ेंगे तो कुछ गड़बड़ हो सकता है, लिहाजा गड़बड़ होने से बचने या फिर कुछ इधर उधर की बात ना आ जाए, लिहाजा तमाम विधायकों को इकट्ठा रखने की कोशिश की जा रही है। बोधगया से patna आने तक भी अकेले नहीं छोड़ा जा रहा है। उन तमाम विधायकों को तीन लग्जरी बसों में बिठा करके बोधगया से patna लाने की तैयारी शुरू हो गई है। बहुत जल्द वे लोग patna पहुंचेंगे और patna में भी ऐसा नहीं कि patna में वे सभी, सभी विधायक अपने आवास चले जाएंगे, बल्कि patna आने के बाद वे तमाम विधायक डिप्टी सीएम विजय सिन्हा के आवास पर जाएंगे और वहीं पर रात का भोजन होगा। तो लगातार विधायकों पर नजर BJP नेतृत्व रख रहा है, अकेले में नहीं छोड़ा जा रहा है। पहले दो दिन प्रशिक्षण कार्यक्रम के नाम पर बोधगया में रखा गया और अब patna में भी तमाम विधायक अगर आएंगे तो वे डिप्टी सीएम के आवास पर पहले पहुंचेंगे और वहीं पर रात का भोजन होगा। आगे का क्या कुछ होगा इस बारे में जानकारी नहीं आई है, लेकिन भोजन बोधगया से patna साथ आएंगे, बस पर आएंगे, किसी विधायक को अकेले आने की इजाजत नहीं है। जानकारी है कि तीन बसों की व्यवस्था वहां पर की गई है। विधायक विधायक जो गाड़ी से गए थे, अपनी गाड़ी से गए थे, गाड़ियां पीछे पीछे चलेंगी और सभी विधायक बस में सवार होकर के patna पहुंच रहे हैं और patna आकर के विजय सिन्हा जो डिप्टी सीएम है उनके आवास पर रहेंगे। तो कुल मिलाकर के न सिर्फ आरजेडी, न सिर्फ कांग्रेस, बल्कि भारतीय जनता पार्टी भी, जिसके पास अठहत्तर विधायक हैं और बिहार विधानसभा में सरकार को बहुमत के लिए 122 विधायकों का समर्थन चाहिए, तो वैसी स्थिति में BJP के पास अठहत्तर और नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के पास 45 हैं। इन्हीं को मिलाकर के सदस्यों की संख्या 123 हो रही है। आरजेडी का दावा है कि कई विधायक हमारे संपर्क में हैं। आरजेडी ने अपने तमाम विधायकों को तेजस्वी प्रसाद यादव के आवास पर कैद कर रखा है। देखने वाली बात होगी, कल ही 24 घंटे से बहुत कम समय रह गया है। कल 12 बजे राज्यपाल के अभिभाषण के बाद सबसे पहले स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आएगा और फिर सरकार विश्वास मत हासिल करेगी। तो विश्वास मत हासिल करने, स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश होने से पहले तमाम विधायकों को गोलबंद किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी भी इसमें कहीं ना कहीं पूरे पूरी ताकत लगा दी है नीतीश सरकार को बचाने में। यही वजह है कि तमाम विधायकों को अकेले में नहीं छोड़ा जा रहा है। शंका यही है कि अगर अकेले में छोड़ेंगे तो कहीं ना कहीं आरजेडी की तरफ से डोरे डाले जा सकते हैं, फूट डालने की कोशिश की जा सकती है, जिसका मैसेज जो है वो गलत जाएगा। और यही वजह है कि BJP नेतृत्व ने तमाम विधायकों को बस में बिठा करके patna ला रही है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।